Good morning and welcome to my channel. आइए इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के इस सीरीज़ का पहला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि point charges plus four Q minus Q and plus four Q are kept on the X axis at points x is equal to zero, x is equal to A and x is equal to two A respectively. Then आपका कौन सा ऑप्शन होगा? इसमें इक्विलिब्रियम पूछ रहा है कि चार्जेस कैसे इक्विलिब्रियम होगा अगर इस डिस्टेंस पे रखा जाए तो। तो देखते हैं, इसमें कह रहा है कि तीन चार्जेस है आपका plus four Q minus Q plus four Q, इसको अलग अलग डिस्टेंस पे रखा है, एक्स बराबर जीरो पे रखा है एक, बी पे मान लीजिए एक्स बराबर ए मान लेते हैं, यहाँ से दिया हुआ डिस्टेंस में, वो वहाँ पे माइनस क्यू रख दिया, यहाँ पे आपका प्लस फोर क्यू रख दिया। अगर ये नहीं होता ये चार्ज, तो ये दोनों कभी भी एक दूसरे के नज़दीक नहीं होता, क्योंकि रिपल्सन के कारण ये इधर मूव करेगा, ये इधर मूव करेगा। इसके आ जाने से दोनों प्लस चार्ज है, दोनों इक्वल मैग्नीट्यूड है, तो इसके माइनस अपोजिट नेचर के चार्ज आने से मिड पॉइंट पर अगर हम रखते हैं तो ये सिस्टम क्या हो जाएगा, इक्विलिब्रियम में होगा। ठीक है, लेकिन किस तरह का इक्विलिब्रियम होगा ये भी चेक करना होगा। अगर ये चार्ज इसके आने से अगर ये दोनों नेट फोर्स जीरो महसूस कर रहा है, इसका मतलब ये हुआ, इसको चेक करेंगे कि अगर ये इधर मूव करता है तब क्या स्थिति होता है। तो अगर इधर मूव करेगा तो उस स्थिति में चेक कर लेंगे कि स्टेबल होगा या अनस्टेबल होगा। तो पहले इस पर नेट फोर्स निकाल कर चेक कर लेते हैं कि आपका नेट फोर्स जीरो हो रहा है या नहीं। तो अगर ए पॉइंट पर जो चार्ज रखा है उस पर अगर नेट फोर्स निकालें तो हमारा आ जाएगा के फोर क्यू इंटू आपका माइनस क्यू अपॉन आपका क्या हो जाएगा, दोनों के बीच का डिस्टेंस ए, तो ए स्क्वायर हो जाएगा प्लस के इंटू आपका फोर क्यू, ठीक है, ये दोनों के बीच अगर देखेंगे तो फोर क्यू इंटू आपका फोर क्यू हो जाएगा अपॉन टू ए स्क्वायर। अब इसको क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे, के बाई ए स्क्वायर कॉमन हो जाएगा, इधर हो जाएगा माइनस फोर क्यू स्क्वायर, इधर हो जाएगा आपका, आपका सिक्सटीन क्यू स्क्वायर अपॉन आपका ए स्क्वायर कॉमन हो चुका है तो आपका फोर हो जाएगा यहाँ पे। अब इसको सॉल्व करेंगे तो fourteen, sixteen Q square plus sixteen Q square क्या हो जाएगा, जीरो दे देगा। यानी यहाँ पर नेट फोर्स ए पर जो होगा वो आपका जीरो आ जा रहा है। इसका मतलब हो गया सिस्टम तो इसके आने चलते इक्विलिब्रियम हुआ, लेकिन अगर इसको इधर मूव कराने पे अगर ये फोर्स अगर लग रहा है इस पे, अभी भी फोर्स इस पे लग रहा है या इस पर इसके द्वारा लगाया जाए फोर्स अगर वीक हो जा रहा है इसके द्वारा, तो हम लोग बोलेंगे सिस्टम क्या होगा, अनइक्विलिब्रियम होगा। ठीक है, लेकिन किस तरह का होगा तो अनस्टेबल इक्विलिब्रियम इसको बोलेंगे। तो इस तरह से आपका आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अगर इसको इधर करेंगे तो आपका फोर्स क्या होगा, इस पर जो अट्रैक्शन फोर्स होगा वो बढ़ जाएगा और इस पर जो होगा रिपल्सन फोर्स वो घट जाएगा। ठीक है, तो अट्रैक्शन फोर्स बढ़ते जाएगा, इस स्थिति में आपका स्टेबल नहीं होकर के अनस्टेबल इक्विलिब्रियम हो जाएगा। समझ में आ रहा होगा, बहुत ही आसान क्वेश्चन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। इस क्वेश्चन में आसान था ना कि अगर इस चार्ज पर अगर हम देख रहे हैं, इसके कारण इस पे फोर्स, इसके कारण इस पे फोर्स, या इस बॉडी पे अगर देखें तो इस कारण से इस पे फोर्स, इस कारण से इस पे फोर्स, जो नेट फोर्स होगा वो आपका जीरो आएगा। लेकिन अगर इसी चार्ज को इधर मूव करा दें और या इस चार्ज को इधर मूव करा दें तो उस स्थिति में फोर्स क्या होगा, अट्रैक्शन फोर्स ज़्यादा स्ट्रांग होगा रिपल्सन के तुलना में। तो वो सिचुएशन जो होगा आपका स्टेबल ना होकर के अनस्टेबल इक्विलिब्रियम कहलाता है, ठीक है। तो इसलिए ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन को देखते हैं। इसमें कह रहा है कि a dipole is placed in an electric field as shown, in which direction will it move. जो डाइपोल है वो आपको इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर में रखा हुआ है और वो किधर की ओर मूव करेगा तो बताना है आपका। ऑप्शंस में दिया हुआ है कि फर्स्ट ऑप्शन कह रहा है towards the left as its potential energy will decrease, B में कह रहा है towards the right as its potential energy will decrease, C में कह रहा है towards the left as its potential energy will decrease, और डी में कह रहा है कि आपका towards the right as its potential energy will increase, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखते हैं। देखिए ये इलेक्ट्रिक फील्ड आपका दिया हुआ है, तो इस इलेक्ट्रिक फील्ड में यहाँ से ओरिजिनेटिंग इलेक्ट्रिक फील्ड है, तो ओरिजिनेटिंग इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पे है, इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ से आपका क्या हो रहा है, कोई चार्ज, सोर्स चार्ज है और यहाँ से इलेक्ट्रिक फील्ड आपका ओरिजिनेट हो रहा है। तो ओरिजिनेट जब होता है तो जिस पॉइंट से ओरिजिनेट होता है वहाँ पे आपका क्राउडेड रीजन होता है और चार्ज के नज़दीक जो होता है फील्ड का जो स्ट्रेंथ होता है वो स्ट्रांग होता है, ठीक है। बहुत ही स्ट्रॉन्गेस्ट आपका फील्ड होता है चार्ज के नज़दीक। जैसे जैसे दूर जाते हैं फील्ड का स्ट्रेंथ क्या होता है, वो डिक्रीज करता है और पोटेंशियल एनर्जी भी आपका डिक्रीज करेगा। तो जैसे हम इस डाइपोल की अगर बात करें तो इसमें ये जो चार्ज है ये इस चार्ज के नज़दीक है और ये वाला जो चार्ज है इस चार्ज के दूर है। तो यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं, जैसे जैसे दूर जाएंगे फील्ड का स्ट्रेंथ तो डिक्रीज करेगा ही, साथ साथ में आपका पोटेंशियल एनर्जी भी डिक्रीज करेगा। तो यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं, इस पर जो फील्ड होगा वो स्ट्रॉन्गर होगा देन किसके, तो इस फील्ड के तुलना में, ठीक है। तो आपका कह सकते हैं E one is greater than क्या चीज़, ई टू, क्योंकि ये इसके नज़दीक है और ओरिजिनेटिंग है तो इस सोर्स चार्ज के नज़दीक में ये चार्ज आ जाएगा और ये चार्ज आपका दूर हो जाएगा। दोनों चार्ज का मैग्नीट्यूड सेम है, फिर भी ये आपका क्या होगा, दूरी के चलते इस पर फोर्स इलेक्ट्रिक फील्ड आपका स्ट्रेंथ क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा और साथ साथ में आपका पोटेंशियल एनर्जी भी डिक्रीज करेगा, ठीक है। तो कह रहा है कि, कि डाइपोल किस डायरेक्शन में आपका, वो कह रहा है कि ये dipole is placed in an electric field as shown in figure, in which direction will it move. तो हम देख रहे हैं कि इसका जो फील्ड होगा, इसका फील्ड जो होगा वो आपका किधर होगा, इधर होगा, और इसका भी फील्ड इधर होगा। तो ये ऑलरेडी ये इधर मूव करेगा और जैसे जैसे मूव करेगा तो आपका फील्ड का जो स्ट्रेंथ है वो कमजोर होगा और पोटेंशियल एनर्जी भी आपका डिक्रीज करेगा। तो इस तरह से आपका क्या होगा, राइट की तरफ मूव करेगा ठीक है, और पोटेंशियल एनर्जी आपका डिक्रीज करेगा। तो यहाँ पे कह रहा है कि विल इट मूव, क्या होगा ऑप्शन, तो टुवर्ड्स द लेफ्ट, तो ये गलत हो जाएगा, towards the right at its potential energy will decrease, तो ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा, राइट की तरफ मूव करेगा और पोटेंशियल एनर्जी आपका डिक्रीज करेगा, तो ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। सी इसलिए नहीं होगा क्योंकि इसमें लेफ्ट दे रखा है, और ठीक है डिक्रीज तो कर रहा है लेकिन लेफ्ट में कर रहा है, लेफ्ट में तो कभी मूव नहीं कर सकता है, और इसमें क्या कर रहा है, राइट में कर रहा है, तो राइट मूव कर रहा है लेकिन इंक्रीज की बात कर रहा है पोटेंशियल एनर्जी, जबकि इलेक्ट्रिक फील्ड में अगर फील्ड के अपोजिट डायरेक्शन में अगर डाइपोल अगर मूव करता है तो पोटेंशियल एनर्जी क्या होगा, डिक्रीज करेगा। ठीक है, तो इस तरह से आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। फिर से समझ लेते हैं इसको। इस पे जो है इस ये चार्ज जो है आपका इसके नज़दीक होने के चलते इस पे फोर्स ज़्यादा लगेगा, इस पे फोर्स कम लगेगा, तो नेट फोर्स आपका किधर चला जाएगा, आपका टुवर्ड राइट चला जाएगा। तो नेट फोर्स टुवर्ड राइट होने के चलते ये डाइपोल मूव करेगा इधर, जिसके चलते इसका पोटेंशियल एनर्जी भी डिक्रीज करेगा। इस तरह से आपका ऑप्शन नंबर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। इस क्वेश्चन को देखते हैं। इसमें कह रहा है कि a spherical conductor of radius 10 centimetre has a charge of 3.2 into ten power minus seven coulomb distributed uniformly. What is the magnitude of electric field at the point 15 centimeter from the center of the sphere? कोई स्फेरिकल कंडक्टर है जिसका रेडियस दिया हुआ है क्वेश्चन में और उस पर चार्ज दिया हुआ है 3.2 इंटू टेन पावर माइनस सेवन और डिस्ट्रीब्यूटेड यूनिफॉर्मली, स्फेरिकल कंडक्टर है, तो कह रहा है कि मैग्नीट्यूड बताना है इलेक्ट्रिक फील्ड का कितने सेंटीमीटर की दूरी पर, तो 15 सेंटीमीटर की दूरी पर सेंटर से। ठीक है, तो आसान है, अगर ये स्फेरिकल कंडक्टर है तो इसका रेडियस आपका क्वेश्चन में दिया हुआ है आर, ये इसका मान दिया हुआ R is equal to ten centimetre और इस पे जो चार्जेस है यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है। ठीक है, ये चार्जेस आपका यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, कितना, तो क्यू इज इक्वल टू आपका three point two into ten power minus seven coulomb. ठीक है, और कह रहा है कि 15 सेंटीमीटर की दूरी पर बताना है आपको आपका मैग्नीट्यूड ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा। तो इस यहाँ से 15 सेंटीमीटर की दूरी पर बात कर रहे हैं हम लोग, तो यहाँ से 15 सेंटीमीटर ये आपका आर इज इक्वल टू हो जाएगा 15 सेंटीमीटर। तो अगर यहाँ से देखें तो ये देखिए coulomb's law आपका वैलिड है कि कोई भी चार्ज बॉडी को हम लोग पॉइंट मास या पॉइंट चार्ज मान करके चलते हैं। अगर इस बॉडी को पॉइंट चार्ज माने इस पॉइंट पर ही, इसी सेंटर पे, तो ये आकर यहाँ पे अगर हम इसको कंसंट्रेट माने पूरे चार्ज बॉडी को, तो यहाँ से ये दूरी अभी भी उतना ही रह जाएगा। ठीक है, तो यही दूरी आपका इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए निकाला जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं इलेक्ट्रिक फील्ड निकालने का, तो फॉर्मूला होता है वन बटा फोर पाई एप्सिलॉन नॉट आपका into Q by R square. तो ई का वैल्यू निकल जाएगा, इसका वैल्यू होता है nine into ten power nine और क्यू का वैल्यू आपका क्वेश्चन में दिया हुआ three point two into ten power minus seven by R square, तो यानी कि आर पंद्रह है, सेंटीमीटर है तो मीटर में बदल देंगे इसको, स्क्वायर कर देंगे इसको। ठीक है, सॉल्व करेंगे इसको, तो ये दस, ये स्क्वायर करेंगे तो चार शून्य ऊपर जाकर हो जाएगा, यहाँ पे माइनस थ्री हो जाएगा, क्योंकि आपका चार सोना कम हो जाएगा तो आपका कितना हो जाएगा, माइनस थ्री हो जाएगा, और ये दो सौ पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे अगर माइनस थ्री बच रहा है तो नाइन में से माइनस थ्री गया तो सिक्स हो जाएगा, और एक जीरो और कम हो जाए तो टेन पावर फाइव हो जाएगा। तो nine into thirty two by two twenty five into ten power आपका हो जाएगा कितना, आ, इधर से आपका आ, नीचे से ऊपर चला जाएगा तो माइनस आपका हो जाएगा कितना, यहाँ पे आपका दस, दस के पावर पाँच बचेगा, ठीक है। तो इस तरह से आपका हो जाएगा कितना, सॉल्व करेंगे आपका आंसर आ जाएगा। तो आपका हो जाएगा फाइनली, इसको भाग दे दें अगर तो आपका कितना हो जाएगा, कटेगा। देखिए सब में ऑप्शन में one point two eight, one point two eight दिया हुआ है, तो इसका मतलब इसका आपका वैल्यू आएगा वन पॉइंट टू एट। वैसे इसका गुना करने पे आपका दो सौ अट्ठासी आएगा, दो सौ अट्ठासी बटा दो सौ पच्चीस भाग देंगे तो वन पॉइंट समथिंग जाएगा, जो कि ऑप्शन में है। सारे ऑप्शन सेम है, केवल पावर का आपका डिफरेंस है। तो यहाँ पर पावर आपका कितना आ रहा है, आपका पावर आ जा रहा है कितना, दस के पावर फाइव, तो दस के पावर फाइव ऑप्शन ए में है, आपका आंसर हो जाएगा। समझ में आ गया होगा, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। यहाँ पर अगर लिख सकते हैं आपका one point two eight into ten power five newton per coulomb, option आपका ए हो जाएगा। इस क्वेश्चन को देखते हैं, इसमें कह रहा है कि an electron falls from rest through a vertical distance h in a uniform and vertically upward directed electric field E. The direction of electric field E is now reversed. The direction of electric field is now reversed, keeping its magnitude the same. A proton is allowed to fall from rest in it through the same vertical distance h. The time of fall of the electron in comparison to the time of fall of the proton is, options दिया हुआ है ten times greater, ten, five times greater, smaller, equal. तो देखते हैं इसको संक्षिप्त में हम इसको समझा रहे हैं। क्वेश्चन देखने में लंबा है लेकिन बहुत ही आसान क्वेश्चन है। एक इलेक्ट्रॉन्स है जो कि आपका वर्टिकल हाइट एच से उसको गिराया जा रहा है, जिसमें आपका इलेक्ट्रिक फील्ड दिया हुआ है वर्टिकली अपवर्ड डायरेक्शन में, ठीक है। तो उसमें जो इलेक्ट्रॉन का फॉल होने का जो टाइम है वो आपका टाइम बताना है। अगर प्रोटॉन उस इलेक्ट्रिक फील्ड को अगर वर्टिकली अपवर्ड ना होकर के वर्टिकली डाउनवर्ड कर दिया जाए और उसमें प्रोटॉन को फॉल कराया जाए तो उसके द्वारा फॉल होने के लिए जो टाइम लगेगा उस टाइम से दोनों में क्या रिलेशन है, ठीक है।
तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ये देख लीजिए, यहाँ पे समझा रहे हैं। मान लीजिए वर्टिकली अपवर्ड डायरेक्शन में आपका आपका फील्ड दिया हुआ है, वर्टिकली अपवर्ड डायरेक्शन में आपका फील्ड दिया हुआ है, ठीक है, और इसमें आपका इलेक्ट्रॉन को फॉल कराया जा रहा है, एक इलेक्ट्रॉन को नीचे की ओर क्या किया जा रहा है, फॉल कराया जा रहा है। तो यहाँ पर एच हाइट से अगर इसको हम फॉल कराते हैं, सपोज दैट यहाँ से एच हाइट अगर हम बात करें, एच हाइट से, तो इसके द्वारा सतह पे आने में जो टाइम लगेगा, ठीक है, जो टाइम लगेगा वो टाइम अगर वर्टिकली डाउनवर्ड अगर इलेक्ट्रिक फील्ड हो, वर्टिकली डाउनवर्ड इलेक्ट्रिक फील्ड हो, तो यहाँ पर भी इलेक्ट्रो प्रोटॉन्स को क्या किया जा रहा है, वर्टिकली डाउनवर्ड फॉल कराया जा रहा है। यहाँ पे प्रोटॉन आपका दिया हुआ है, तो ये प्रोटॉन आपका क्या होगा, तो ऊपर से फील्ड नीचे आ रहा है, इसका मतलब क्या हुआ, ऊपर पॉजिटिव नीचे निगेटिव, फील्ड का डायरेक्शन ऊपर से नीचे आ रहा है, इसका मतलब ऊपर पॉजिटिव निगेटिव, तो इसका मतलब इस पर रिपल्सन फोर्स नीचे की तरफ लगेगा। और इसमें क्या है, नीचे से फील्ड ऊपर है, इसका मतलब पॉजिटिव चार्ज इधर होगा, निगेटिव चार्ज ऊपर होगा, या पॉजिटिव चार्ज प्लेट इधर रखा हुआ है जिससे फील्ड निकल के ऊपर जा रहा है, उस पर क्या होगा, जब इलेक्ट्रॉन हम फॉल कराएंगे तो अट्रैक्शन फोर्स इस पर लगेगा, ये नीचे जाएगा। तो इसके द्वारा लगाया गया टाइम, इसके द्वारा लगाया गया टाइम आपको बताना है सतह पर पहुंचने में, ठीक है, इसके बीच रिलेशन बताना है। तो देखते हैं इसका सॉल्यूशन करके। देखिए यहाँ पर आपका फील्ड का डायरेक्शन क्या होगा, वर्टिकली अपवर्ड है, फील्ड का डायरेक्शन क्या है, वर्टिकली अपवर्ड है। तो इसमें हम लोग इलेक्ट्रॉन्स को ऊपर से अगर फॉल करा रहे हैं, इलेक्ट्रॉन्स को ऊपर से फॉल कराएंगे तो ये इलेक्ट्रॉन नीचे आने में कितना समय ले रहा, ये समय हम लोग टी वन मान लेते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रॉन का मास आपका एम हो जाएगा और आपका हाइट दे रखा है कितना, एच हाइट से, और रेस्ट फ्रॉम रेस्ट से क्या कर रहा है, उसको गिराया जा रहा है, तो यू तो आपका जीरो हो जाएगा। फिर कह रहा है कि इसी इलेक्ट्रिक फील्ड का, इसी इलेक्ट्रिक फील्ड का जो डायरेक्शन है वो रिवर्स कर दिया जा रहा है, क्या किया जा रहा है, रिवर्स कर दिया, यानी कि वर्टिकली डाउनवर्ड हो जा रहा है। तो यहाँ पर प्रोटॉन आपका क्या हो जाएगा, नीचे की ओर जाएगा, प्रोटॉन को उसी हाइट से क्या किया जा रहा है, गिराया जा रहा है। तो उसी हाइट से जब गिराया जाएगा तो आपका प्रोटॉन जो है नीचे की तरफ, इसका मास आपका एम हो जाएगा और फील्ड का डायरेक्शन आपका नीचे हो चुका है। तो यहाँ तक आने में जो टाइम लगेगा इसका हम टाइम टी टू ले लेते हैं। तो फिर आपका क्या हो जाएगा, सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं क्या चीज़ का, फोर्स कितना लग रहा है इस दोनों चार्ज पे। तो जो फोर्स होगा हमारा, फोर्स कितना लग रहा है इस दोनों चार्ज पे, वो फोर्स हमारा कैसे निकलेगा, क्यू इंटू ई। दोनों का चार्ज सेम होता है मैग्नीट्यूड में, इलेक्ट्रॉन का जो चार्ज है वो आपका इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन का चार्ज दोनों मैग्नीट्यूड में क्या होता है, सेम होता है। क्यू ले लेते हैं इसको, क्यू इंटू ई हो जाएगा, दोनों पर फोर्स इतना ही लग रहा है। और यहाँ पर एफ बराबर क्या होता है फार्मूला, अगर दोनों का मास अगर दिया हुआ है, mass of proton mass of electron का, ठीक है, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन्स और मास ऑफ आपका प्रोटॉन, तो यहाँ पर हमारा जो एक्सेलरेशन आएगा एफ बराबर एम ए से हमारा क्या कर लेंगे, आपका क्यू इंटू ई के बराबर कर देंगे आपका, क्योंकि होता है एफ बराबर एम ए। तो यहाँ से एक्सेलरेशन हो जाएगा क्यू ई बाई एम हो जाएगा। नाउ अब कह रहा है कि स्टार्ट फ्रॉम रेस्ट, तो यू आपका जीरो हो जाएगा, तो एस बराबर क्या हो जाएगा, U T plus half A T square लगाएं अगर इक्वेशन ऑफ मोशन, तो आपका यू जीरो है तो ए एस के जगह पर आप कितना हाइट से नीचे जा रहा है, तो एच हाइट से, तो एच हाइट से आपका क्या हो जाएगा, ये जीरो है तो वन बाई आपका हो जाएगा ए, और ए का वैल्यू आपका दिया हुआ है क्वेश्चन में, यहाँ पे निकाल के बैठे हुए हैं हम लोग, Q E by M into T square हो जाएगा। तो अगर इसका टी वन ले लें तो T one is equal to क्या हो जाएगा, सीधे आपका two H M by Q into E root में आ जाएगा, ठीक है। सिमिलरली अगर हम बात करें, सिमिलरली बात करें तो T two is equal to हो जाएगा, उतना ही हाइट है, ठीक है, क्यू इंटू ई उतना ही चार्ज रहेगा, फील्ड भी वही रहेगा, और मास ऑफ यहाँ पे इलेक्ट्रॉन आ जाएगा, यहाँ पे प्रोटॉन आ जाएगा। यानी कि अगर ये दोनों हाइट भी कांस्टेंट रखें, चार्ज भी कांस्टेंट रखें, इलेक्ट्रिक फील्ड यूनिफॉर्म है, तो आपका टाइम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा किसके, टाइम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा रूट अंडर मास के, ठीक है, root under mass, time directly proportional हो जाएगा रूट अंडर मास। तो यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि अगर टाइम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा तो जिसका मास ज़्यादा होगा उसका टाइम ज़्यादा होगा, ठीक है, जिसका मास ज़्यादा होगा उसका टाइम ज़्यादा होगा। तो टाइम ऑफ हम क्या देख रहे हैं, टाइम ऑफ जिसका मास ज़्यादा होगा तो mass of proton is much greater than क्या होता है, electron. Mass of proton, mass of proton is greater than किसका, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है। तो टाइम ऑफ किसका, प्रोटॉन का ज़्यादा लगेगा किसके तुलना में, क्योंकि यहाँ पे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल चला है, directly proportional, time of proton is greater than time of electron, यानी कि आपका स्मॉलर होगा इलेक्ट्रॉन का टाइम, ठीक है। तो वहीं पूछ रहा है कि इलेक्ट्रॉन का टाइम क्या होगा कंपेरिजन टू आपका प्रोटॉन, तो आपका स्मॉल स्मॉलर हो जाएगा बहुत ज़्यादा। तो ऑप्शन नंबर आपका सी में था ऑप्शन आपका स्मॉलर, तो ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा। समझ में आ रहा होगा, बहुत ही आसान क्वेश्चन था ये। दोनों हाइट सेम हाइट है, सेम हाइट से इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन को गिराया जा रहा है। एक बार इलेक्ट्रॉन का, अ, के डायरेक्शन में आपका फील्ड का डायरेक्शन क्या अपोजिट है, और प्रोटॉन के डायरेक्शन में आपका फॉल के डायरेक्शन में आपका इलेक्ट्रिक फील्ड आपका सेम है, तो दोनों का हाइट सेम है। आपका time T one T two ले लिया गया, रेस्ट से गिराया जाए तो यू जीरो हो जाएगा आपका। Mass of proton mass of electron दिया हुआ है, फॉर्मूला से एफ बराबर क्यू इंटू ई हो जाएगा। मास इंटू एक्सेलरेशन ए निकाल दिया गया, एस बराबर T plus half A square निकाल के एच।